अब लखीराज भवन से स्थानांतरित होकर सभी कन्याएं, माताएं और भाई ओम निवास नामक बिल्डिंग में चले गए। ओम मंडली का सत्संग और बच्चों की लौकिक आध्यात्मिक शिक्षा भी वहीं होने लगी। अब एंटी ओम मंडली ने ओम निवास के बाहर भी आंदोलन करना शुरू कर दिया। एक दिन सुबह का समय था। ओम निवास की छोटी छोटी बच्चियां अपनी शिक्षिकाओं के साथ सैर पर गई हुई थी। तभी पंचायत के कुछ मुखी और अन्य उपद्रवी लोगों ने ओम मंडली के बाहर पिकेटिंग कर दी। उन्होंने ओम निवास को चारों ओर से घेर लिया और अंदर जाने का रास्ता रोक दिया। जब कुछ माताएं और भाई रोज की तरह वहां ज्ञानामृत पीने आए तो दरवाजे पर रास्ता रोका हुआ देखकर वे एक और लाइन बनाकर बाहर ही शांतिपूर्वक खड़े हो गए। इतने में ओम निवास से सैर पर गई हुई वो छोटी छोटी बच्चियां भी लौट आई और वे भी उसी लाइन में अन्य भाई बहनों के साथ खड़ी हो गई। एक और थी अन्यायकारी धर्म विमुख ईश्वर विमुख कौरव सेना और दूसरी ओर थी पांडव सेना अथवा शिव शक्ति सेना। कौरव सेना चक्रव्यूह की भांति खड़ी थी और संख्या में पांडव सेना की तुलना में बहुत अधिक थी। सारे शहर में ये खबर तुरंत फैल गई और चर्चा होने लगी कि देखें आज कौन जीतता है और आखिर क्या फैसला होता है। इस प्रकार खड़े खड़े सारा दिन बीत गया। पिकेटिंग करने वालों ने उन छोटी कन्याओं से कहा कि आप भले ही अंदर चले जाओ, परंतु उन्होंने निडरता से जवाब दिया कि हम तब ही अंदर जाएंगी जब हमारे साथ हमारे सभी भाई बहन भी अंदर जाएंगे, वरना हम यहीं भूखी प्यासी खड़ी रहेंगी। आखिर पिकेटिंग वालों ने जब देखा कि इन पर कोई भी असर नहीं हो रहा तो उन्होंने हार मान ली और वे वापस चले गए। लेकिन अगले एक दो दिन तक यही हंगामा चलता रहा। आखिर यह मामला उच्च न्यायालय में पहुंचा, जहां न्यायाधीश ने यह निर्णय दिया कि ओम मंडली का कोई भी अपराध नहीं है, इनके साथ बहुत ही अनुचित और हानिकारक व्यवहार किया गया है। वास्तव में ओम मंडली तो शांतिपूर्वक अपने धार्मिक मंतव्य के अनुसार कार्य कर रही है, शांति भंग तो दूसरे लोगों ने की है।
अब शांत वातावरण पैदा करने के लिए बाबा कराची में रहने लगे। कराची में बाबा ने सबके आवास निवास की सुचारू व्यवस्था करने हेतु पांच अच्छे अच्छे बंगले ले लिए और जिन माताओं बहनों व बच्चों को अपने अपने घर वालों से स्वीकृति पत्र मिले हुए थे, अब वे भी कराची में बाबा के साथ रहने लगे। किंतु सिंध हैदराबाद में पीछे रह गई ज्ञान की प्यासी माताओं बहनों को बाबा की अनुपस्थिति सहन नहीं हो सकी। वे ज्ञान और ज्ञानदाता को याद करके विरह के आंसू बहाती रहती। एक दिन उनमें से पंद्रह कन्याएं अपने बंधन तोड़कर बाबा के पास जा पहुंची। जब एंटी ओम मंडली वालों ने देखा कि इतना प्रयत्न करने के बाद भी कुछ नहीं हो पा रहा है, तो उन्होंने सिंध के मंत्रिमंडल पर दबाव डालना आरंभ कर दिया। समाचार पत्रों के संपादकों को भड़काया और उन पर पैसे व पोजीशन का दबाव डालकर उनसे गलत लेख लिखवाए तथा शरारती लोगों को उकसाया कि ओम मंडली की माताएं बहनें जहां भी दिखाई दे वे वहां उन्हें अपमानित करें। एक बार एक अभियोग के सिलसिले में ओम मंडली की प्रधान ओम राधे अर्थात मम्मा को साक्षी के तौर पर न्यायालय में बुलाया गया, क्योंकि इस ईश्वरीय ज्ञान यज्ञ की संभाल हेतु मम्मा ही निमित्त थी। लोगों ने सोचा कि कोर्ट में ओम राधे जी से उल्टे सुलटे प्रश्न किए जाएंगे, जिससे उनकी और संस्था की बहुत बदनामी होगी, परंतु हुआ इसके बिल्कुल विपरीत। उस समय मम्मा की उम्र मात्र 21 वर्ष ही थी, किंतु मम्मा ने जिस निर्भयता और शक्ति रूप से जज साहब के सभी प्रश्नों के उत्तर दिए, वह सुनकर वहां बैठे लोग आश्चर्यचकित हो गए। उनमें से कुछ प्रश्न हम यहाँ संक्षिप्त में वर्णन कर रहे हैं। जज साहब ने कहा, गीता को हाथ में उठाकर ये कहिए कि मैं भगवान को हाजिर नाजिर देखकर जो कहूंगी सच कहूंगी। ओम राधे ने जवाब दिया, जज साहब, मैं तो इन आंखों से आपको ही हाजिर नाजिर देख रही हूँ, भगवान को तो इन नेत्रों से मैं नहीं देख सकती हूँ, तो भला मैं झूठी कसम कैसे लूं? जज साहब ने कहा, ये कोर्ट है, कोई सत्संग नहीं जो आप मुझे ज्ञान दे रही हैं। आप इस तरह अदालत का अपमान नहीं कर सकती। तब ओम राधे ने कहा, जैसे आप अदालत का अपमान नहीं कर सकते, ऐसे ईश्वर जो हम सब का परम पिता है, मैं भी उसका अपमान नहीं कर सकती।
जज साहब ने कहा, आप सभी को इतना रोकने के बाद भी आप ओम मंडली क्यों चली गई? तब ओम राधे ने जवाब दिया, एक बात बताइए जज साहब, जब श्री कृष्ण की मुरली सुनकर गोपियां दीवानी होकर भागती थी, तब उन पर मुकदमा क्यों नहीं चला? जब कोई पुरुष संन्यास लेकर घर बार छोड़ देते हैं, तब उन पर मुकदमा क्यों नहीं चलता? भगवान के लिए तो नर और नारी दोनों ही समान है, तो फिर हमें ज्ञानामृत पीने से क्यों रोका जाता है? ये बात सुनकर जज साहब चुप हो गए, सोच में पड़ गए और फिर उन्होंने पूछा, दादा आप सबकी आंखों में कौन सा सुरमा डालते हैं? ओम राधे ने जवाब दिया, कहा गया है, ज्ञान अंजन सतगुरु दिया, अज्ञान अंधेर विनाश। ईश्वरीय ज्ञान को ही अंजन कहा गया है, जो स्वयं परमपिता परमात्मा हमें देते हैं। इस प्रकार जज साहब शांतिपूर्वक ओम राधे के सभी उत्तर सुनते रहे। अदालत में बैठी जनता ने ओम राधे के लिए खूब तालियां बजाई और मामला वहीं शांत हो गया। ओम शांति।